Hello friends, welcome to Online Study Kingdom. दोस्तों, ghatna chakra की arthiki जो है 2022-23 जो है पब्लिश की जा चुकी है। जैसा कि आप यहाँ पर देख सकते हैं, इसमें जो है किन किन तथ्यों को समाहित किया गया है, तो महत्वपूर्ण आर्थिक घटनाक्रम है, प्रमुख योजनाएं हैं, परिवहन क्षेत्र है, वैदेशिक क्षेत्र। तो इस तरह आप यहाँ पर देख सकते हैं, इनको जो है टॉपिक बाय टॉपिक कवर किया गया है। तो आज की इस वीडियो में जो यहाँ पर कवर किया जाएगा वो है महत्वपूर्ण आर्थिक घटनाक्रम। वीडियो स्टार्ट करने से पहले दोस्त आपसे रिक्वेस्ट है, यदि आप हमारे चैनल पर नए हैं तो चैनल पर आप सब्सक्राइब ज़रूर कर लीजिए, क्योंकि आपकी सब्सक्रिप्शन ही हमारी ताकत। साथ ही ऑल नोटिफिकेशन बेल आइकन को आप ज़रूर प्रेस कर लीजिएगा ताकि आने वाली वीडियो की अपडेट्स आप सभी को प्राप्त होती रहे। टेलीग्राम चैनल को आप ज्वाइन ज़रूर कर लीजिएगा, वहाँ पर आपको पीडीएफ वगैरह मिलती रहती है। तो आइए महत्वपूर्ण आर्थिक घटनाक्रम को वन लाइनर संक्षिप्त यहाँ पर हम लोग कवर करेंगे। यहाँ पर जो अति महत्वपूर्ण arthiki घटनाक्रम है यहाँ पर आपको देखने को मिलेगा। आइए, पहला प्रश्न है कि प्रधानमंत्री street vendor Atmanirbhar Nidhi that is PM Svanidhi को कब तक के लिए बढ़ा दिया गया है? तो यह दिसंबर 2024 तक के लिए बढ़ा दिया गया है। माइक्रो ब्लॉगिंग साइट ट्विटर का अधिग्रहण करने की घोषणा किस अरबपति ने 25 अप्रैल 2022 को की है? तो इनका नाम है एलन मस्क। एलन मस्क ने ट्विटर का अधिग्रहण कितने बिलियन डॉलर में किया है? तो 44 बिलियन डॉलर में किया है। अगला प्रश्न है कि कौन सी क्षेत्रीय एयरलाइंस केंद्र सरकार के नियंत्रण में एक स्वतंत्र व्यावसायिक इकाई बनी है? तो यह है अलायंस एयर। अलायंस एयर का जो मुख्यालय है वह मुंबई में स्थित है। किसने विश्व के पहले क्रिप्टो समर्थित भुगतान कार्ड को लॉन्च किया है? तो यह नेक्सो एवं मास्टर कार्ड ने। आर्थिक संकट से जूझ रहे श्रीलंका की credit rating credit agency Fitch द्वारा कितनी कर दी गई है? तो इसको सी कैटेगरी में डाल दिया है। ग्लोबल लीडर अप्रूवल रेटिंग्स में किस नेता ने शीर्ष स्थान प्राप्त किया है? यह भारत के प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी हैं। ग्लोबल लीडर अप्रूवल रेटिंग्स कौन जारी करता है? यह मॉर्निंग कंसल्ट के द्वारा जारी किया जाता है। हाल ही में विश्व आर्थिक आउटलुक रिपोर्ट के अनुसार किसने जारी किया है? तो विश्व आर्थिक आउटलुक जो रिपोर्ट है यह आईएमएफ के द्वारा जारी किया जाता है। इस रिपोर्ट के अनुसार भारत के वर्ष 2022 के लिए जो विकास पूर्वानुमान है वह कितना अनुमानित है? तो आठ दशमलव दो प्रतिशत है। वैश्विक वित्तीय स्थिरता that is global financial stability report कौन जारी करता है? यह भी आईएमएफ के द्वारा ही जारी की जाती है रिपोर्ट, अंतर्राष्ट्रीय मुद्रा कोष के द्वारा।
वैश्विक आयुष निवेश एवं नवाचार शिखर सम्मेलन 2022 का आयोजन कहाँ पर किया गया है? गांधीनगर, गुजरात में। अप्रैल 2022 में किस देश ने भारत को गेहूं आपूर्तिकर्ता के रूप में मान्यता प्रदान की है? वह मिस्र को। टाटा समूह द्वारा जनता के लिए सुपर ऐप किस नाम से लॉन्च किया गया है? जिसका नाम है टाटा न्यू। वित्त वर्ष 2023 के लिए भारत के जीडीपी वृद्धि अनुमान को 8.7 प्रतिशत से घटाकर कितना प्रतिशत कर दिया गया है? तो 8.7 से इसको कर दिया घटाकर केवल और केवल 8 प्रतिशत। और ये जो अनुमान है यानी 8.7 से 8 परसेंट जो किया गया है, या डब्ल्यू बी यानी वर्ल्ड बैंक का जो है ये अनुमान है। अगला प्रश्न है आपका कि किस मंत्रालय ने त्रिपक्षीय विकास निगम कोष नामक प्लेटफॉर्म का शुभारंभ किया है? तो यह विदेश मंत्रालय के द्वारा। इस प्लेटफॉर्म का उद्देश्य है कि चीनी विकास साझेदारी मॉडल का विकल्प प्रदान करना। Hurun global health care rich list 2022 में शीर्ष स्थान किसने प्राप्त किया है? तो यह है साइरस पूनावाला। इनकी जो संपत्ति है, वेल्थ है, वह 26 बिलियन अमेरिकी डॉलर आकी गई है। तो यह रिपोर्ट जो है वो हेल्थ सेक्टर में, हेल्थ केयर रिच लिस्ट में है। साइरस पूनावाला किस संस्थान के अध्यक्ष की? तो यह सीरम इंस्टीट्यूट ऑफ इंडिया के अध्यक्ष हैं। प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी द्वारा लॉन्च भारत के प्रथम डेयरी सामुदायिक रेडियो स्टेशन का नाम क्या है? तो इसका नाम है दूध बाड़ी। इस स्टेशन का उद्देश्य क्या है? तो यह पशुपालन और कृषि के लिए आवश्यक जानकारी किसानों तक पहुंचाना। नेक्स्ट है कि पूर्ण रूप से प्लास्टिक वेस्ट न्यूट्रल बनने वाली पहली भारतीय कंज्यूमर गुड्स कंपनी कौन बन गई है? तो यह है डाबर इंडिया। डाबर इंडिया ने किस राज्य में पर्यावरण बचाओ अभियान शुरू किया है? तो करने की जो घोषणा की है वह हिमाचल प्रदेश में। नाबार्ड ने प्राकृतिक खेती को बढ़ावा देने हेतु किस कार्यक्रम की शुरुआत 9 फरवरी 2022 को की है? तो इस कार्यक्रम का नाम है जीवा। तो जीवा कार्यक्रम किसके द्वारा शुरू किया गया है? नाबार्ड के द्वारा प्राकृतिक खेती को बढ़ावा देने हेतु कार्यक्रम है। जीवा नाबार्ड के किस कार्यक्रम के तहत कई परियोजनाओं का समामेलन है? तो यह वाटर शेड कार्यक्रम के तहत।
किस केंद्रीय मंत्री द्वारा नीति आयोग के फिनटेक ओपन समिट का शुभारंभ 7 फरवरी 2022 को किया गया है? तो यह है अश्विनी वैष्णव। इस वर्चुअल सम्मेलन का आयोजन नीति आयोग के द्वारा कब से कब तक किया गया? तो 7 फरवरी से लेकर के 28 फरवरी 2022 तक। क्रिसिल की रिपोर्ट के अनुसार भारत की जीडीपी वित्त वर्ष 2023 में कितने प्रतिशत तक बढ़ने की उम्मीद है? तो यह 7.8% तक। श्रीलंका ने मौजूदा ईंधन की कमी से निपटने के लिए किस देश के साथ समझौते पर हस्ताक्षर किया है? तो यह अपने प्यारे भारत के साथ। यह समझौता किसके मध्य हस्ताक्षरित हुआ है? तो भारत का जो निर्यात आयात बैंक एग्जिम बैंक है और भारत के अलावा जो श्रीलंका सरकार है, तो श्रीलंका प्लस इंडिया का एग्जिम बैंक के मध्य यह समझौता है। किस लिए? तो ईंधन की कमी से निपटने के लिए। इस समझौते की जो राशि है वह 500 मिलियन अमेरिकी डॉलर है। कितना? 500 मिलियन अमेरिकी डॉलर। किस देश ने संघीय कारपोरेट कर शुरू करने की घोषणा की है? तो यह है संयुक्त अरब अमीरात। तो कारपोरेट टैक्स शुरू करने वाला, संघीय कारपोरेट टैक्स शुरू करने वाला जो कंट्री है 1 फरवरी 2022 से, वो है संयुक्त अरब अमीरात। किस बैंक को डिजिटल परिवर्तन के लिए डिजिटल ट्रांसफॉर्मेशन अवार्ड 2021 पुरस्कार से सम्मानित किया गया है? यह बैंक है कर्नाटक बैंक। यह पुरस्कार किसके द्वारा दिया जाता है? यह भारतीय उद्योग परिसंघ के द्वारा दिया जाने वाला पुरस्कार है। वर्ष 2020 के आंकड़ों के अनुसार भारत का विश्व में बाजरे के निर्यात में, बाजरे के निर्यात में कौन सा स्थान है? यह पांचवां स्थान है। वर्ष 2020-21 के आंकड़ों के अनुसार भारत से बाजरा का शीर्ष जो आयातक देश रहा है वह था नेपाल। और ये जो आंकड़ा है वह किसने जारी किया है? तो वाणिज्य और उद्योग मंत्रालय भारत सरकार ने। प्रधानमंत्री किसान संपदा योजना को वर्ष 2021-22 से बढ़ाकर कब तक कर दिया गया है? यह है टाइम हो गया 2025-26 तक, यानी जो फाइनेंशियल ईयर एंडिंग है 2025-26, यानी 31 मार्च 2026 तक। किसान संपदा जो योजना है प्रधानमंत्री, यह किस मंत्रालय की प्रमुख योजना है? तो खाद्य प्रसंस्करण उद्योग मंत्रालय।
ग्लोबल डिजिटल स्किल्स इंडेक्स 2022 किसने प्रकाशित किया है? तो यह सेल्स फोर्स के द्वारा प्रकाशित किया गया है। इस इंडेक्स में शीर्ष पर कौन सा कंट्री है? तो वो है अपना प्यारा भारत। वर्ष 2021 में भारत का सबसे बड़ा व्यापारिक भागीदार देश कौन सा रहा है? तो यह अमेरिका रहा है। कौन सा? अमेरिका। तो यह व्यापार का सबसे बड़ा भागीदार देश रहा है। इंपॉर्टेंट फैक्ट याद जरूर रखिएगा। ब्रांड फाइनेंस ग्लोबल 500 2022 में किस कंपनी ने सबसे मूल्यवान ब्रांड का खिताब बरकरार रखा है? तो वह है एप्पल कंपनी, सबसे मूल्यवान ब्रांड का खिताब। राष्ट्रीय सांख्यिकी कार्यालय एनएसओ के आंकड़ों के अनुसार वर्ष 2020-21 की भारतीय अर्थव्यवस्था में कितने प्रतिशत की गिरावट हुई है? यह है 6.6%। वर्ष 2021 में भारत किस देश का पांचवां सबसे बड़ा व्यापारिक भागीदार देश बना है? तो यह है ब्राजील का। किसने डिजिटल प्लेटफॉर्म नाम क्या है स्पाइस एक्सचेंज इंडिया लॉन्च किया है? तो spice exchange India digital platform को H D F C bank एवं स्पाइस बोर्ड इंडिया के द्वारा लॉन्च किया गया है। खीरे एवं ककड़ी का सबसे बड़ा जो निर्यातक देश है वह कौन सा देश 23 जनवरी 2022 को बन गया है? तो वो है अपना प्यारा भारत। खीरे एवं ककड़ी का सबसे बड़ा निर्यातक। अगला प्रश्न है, अंतर्राष्ट्रीय वित्तीय सेवा केंद्र प्राधिकरण ने बीमा पेशेवरों की क्षमता निर्माण के लिए किसके साथ समझौता किया है? तो यह भारतीय बीमा संस्थान के साथ किया है, that is insurance institute of India. वैश्विक निवेश रुझान मॉनिटर कौन जारी करता है? तो ग्लोबल इन्वेस्टमेंट ट्रेंड्स मॉनिटर जो जारी किया जाता है वह अंकटाड के द्वारा जारी किया जाता है, दैट इज व्यापार और विकास पर संयुक्त राष्ट्र सम्मेलन, that is United Nations Conference on Trade and Development के द्वारा global investment trend monitor report जारी किया जाता है।
अगला है कि इस रिपोर्ट के अनुसार वर्ष 2021 में भारत में एफडीआई प्रवाह में इम्पॉर्टेंट फैक्ट, भारत में एफडीआई प्रवाह में कितने प्रतिशत की कमी आई है? तो यह 26 प्रतिशत की कमी आई है। अंकटाड यानी United Nations Conference on Trade and Development का जो मुख्यालय है वह कहाँ पर स्थित है? तो यह जिनेवा स्विट्जरलैंड में। निफ्टी इंडिया डिफेंस इंडेक्स को किसने लॉन्च किया है? तो यह एनएससी इंडेक्सेस के द्वारा लॉन्च किया गया है। प्रथम वैश्विक साइबर सुरक्षा आउटलुक रिपोर्ट 2022 किसने जारी किया है? तो यह वर्ल्ड इकोनॉमिक फोरम के द्वारा यानी विश्व आर्थिक मंच के द्वारा जारी किया गया है। विश्व आर्थिक मंच की वार्षिक बैठक कहाँ प्रस्तावित है? तो यह दावोस क्लोस्टर स्विट्जरलैंड में प्रस्तावित है, 22 से 26 मई 2022 के मध्य। इसकी थीम क्या निर्धारित है? तो इसकी थीम निर्धारित जो की गई है वो है वर्किंग टुगेदर रिस्टोरिंग ट्रस्ट। अगला प्रश्न है कि किस देश ने विश्व आर्थिक मंच दावोस एजेंडा 2022 में पी थ्री मूवमेंट का प्रस्ताव रखा है? तो वो है अपना प्यारा भारत। पी थ्री मूवमेंट क्या है? तो pro planet people. World employment and social outlook trend 2022 नामक रिपोर्ट किसने जारी किया है? तो यह इंटरनेशनल लेबर ऑर्गेनाइजेशन के द्वारा जारी किया गया है। तो world employment and social outlook trends 2022 ILO के द्वारा जारी किया गया है। वर्ष 2022 तक वैश्विक स्तर पर बेरोजगारों की जो संख्या है वह कितनी अनुमानित है? तो 207 मिलियन अनुमानित है। वहीं यह 2019 में एक सौ छियासी मिलियन था। अब 2022 तक जो अनुमानित है वो 207 मिलियन। वर्ष 2022 में वैश्विक बेरोजगारी दर कितना अनुमानित है? तो यह पाँच दशमलव नौ प्रतिशत अनुमानित है और वर्ष 2021 में यह छः दशमलव दो प्रतिशत रहा। वर्ष 2022 में वैश्विक श्रम शक्ति भागीदारी दर कितनी अनुमानित है? तो यह उनसठ दशमलव तीन प्रतिशत अनुमानित है। इस रिपोर्ट में भारत को किस श्रेणी में रखा गया है? तो यह निम्न मध्यम आय वाले देश की श्रेणी में शामिल है। ऑक्सफैम इंडिया रिपोर्ट के अनुसार वर्ष 2021 में भारत में कितने नए अरबपति बने हैं? तो यह 40 नए अरबपति और हो गए हैं।
अगला प्रश्न है कि world economic situation and prospects 2022 नामक रिपोर्ट किसके द्वारा जारी किया गया है? यह संयुक्त राष्ट्र के द्वारा जारी किया गया है। संयुक्त राष्ट्र के अंदर जो विभाग है आर्थिक एवं सामाजिक मामले के विभाग के द्वारा। इसके अनुसार वैश्विक विकास दर 2021 में कितने प्रतिशत आकलित की गई है? तो 5.5 प्रतिशत आकलित की गई है वैश्विक विकास दर। वैश्विक विकास दर के वर्ष 2022 व 23 में तो 21 का है 5.5 प्रतिशत अनुमानित है, 2022 के लिए 4 प्रतिशत है और 2023 के लिए और कम कर दिया 3.5 प्रतिशत कर दिया है। वहीं पर इस रिपोर्ट के अनुसार जो भारत की है, भाई विश्व की आपने देखा 5.5 किया 2021 2022 के लिए 4 किया और 2023 के लिए जो है 3.5 कर दिया। अच्छा, भारत की कितनी बताई जा रही? तो भारत की 9 प्रतिशत आकलित की गई है, 2022 के लिए 6.7 प्रतिशत है और 2023 के लिए 6.1 प्रतिशत है। ग्लोबल प्राइवेट बैंकिंग अवार्ड्स 2021 में भारत के किस निजी बैंक को सर्वश्रेष्ठ निजी बैंक के रूप में चुना गया है? तो यह है H D F C bank. Bharat ने किस देश के साथ वर्ष 2030 से पहले 50 बिलियन डॉलर का द्विपक्षीय व्यापार लक्ष्य निर्धारित किया है? तो यह दक्षिण कोरिया के साथ। ग्लोबल इकोनॉमिक्स प्रॉस्पेक्ट्स रिपोर्ट के अनुसार तो ग्लोबल प्रॉस्पेक्ट्स जो इकोनॉमिक्स प्रॉस्पेक्ट रिपोर्ट है किसके द्वारा जारी किया जाता है? तो विश्व बैंक के द्वारा जारी की जाती है रिपोर्ट। और इस रिपोर्ट के अनुसार भारत की जो आर्थिक समृद्धि है वह कितनी आंकी गई है? तो भारत की जो आर्थिक समृद्धि बताई जा रही है 2021 के लिए 8.3 प्रतिशत है, जबकि 2022 के लिए 8.7 प्रतिशत आकलित है। हाल ही में किसने निवेश संरक्षण और शिक्षा कोष पर सलाहकार समिति का पुनर्गठन किया है? यह भारतीय प्रतिभूति और विनिमय board, that is security exchange board of India. इस समिति का पुनर्गठन किसकी अध्यक्षता में हुआ है? तो ये अध्यक्षता जो की गई है वह गुरुमूर्ति महालिंगम के द्वारा। किसने यानी किसके अनुसार भारत 2026 तक इथेनॉल मांग के संदर्भ में विश्व का तीसरा सबसे बड़ा बाजार बन जाएगा? तो यह है अंतर्राष्ट्रीय ऊर्जा एजेंसी। इसके अनुसार बताया जा रहा है कि भारत वर्ष 2026 तक इथेनॉल के डिमांड के संदर्भ में विश्व का तीसरा सबसे बड़ा बाजार बन जाएगा।
एशियन इंफ्रास्ट्रक्चर इन्वेस्टमेंट बैंक का उपाध्यक्ष किसे नियुक्त किया गया है 9 जनवरी 2022 को? तो यह आरबीआई के पूर्व गवर्नर उर्जित पटेल को। किस संस्था द्वारा जारी रिपोर्ट में भारत के वर्ष 2030 तक एशिया की दूसरी सबसे बड़ी अर्थव्यवस्था बनने का अनुमान व्यक्त किया गया है? तो यह आईएचएस मार्केट के द्वारा। यह उपलब्धि किस देश को पीछे छोड़कर हासिल करेगा भारत? तो वह जापान को पीछे छोड़ देगा। वर्तमान में भारत विश्व की शीर्ष अर्थव्यवस्थाओं में भारत की जो रैंक है वह छठी रैंक है। हरित ऊर्जा कॉरिडोर चरण टू की योजना को किसने अपनी मंजूरी दी है? या भारत सरकार ने दी है। इस योजना को किस हेतु मंजूरी दी गई है? तो अंतर्राज्यीय पारेषण प्रणाली के लिए दी गई है। इससे कुल कितने राज्य लाभान्वित होंगे? तो सात राज्य लाभान्वित होंगे। कौन कौन से हैं? गुजरात, हिमाचल प्रदेश, कर्नाटक, केरल, राजस्थान, तमिलनाडु और उत्तर प्रदेश भी शामिल है। किसमें? अंतर्राज्यीय पारेषण प्रणाली। तो हरित ऊर्जा कॉरिडोर के तहत जो सात राज्य हैं इनमें उत्तर प्रदेश भी शामिल है, याद रखिएगा। ठीक है, मान लो कभी कभी पूछ ले एग्जाम में कि निम्नलिखित में से कौन सा राज्य शामिल नहीं है। ठीक है, तो इस योजना से वर्ष 2030 तक कितने गीगावाट स्थापित नवीकरणीय ऊर्जा क्षमता का लक्ष्य प्राप्त होगा? तो जो सरकार का टारगेट है नवीकरणीय ऊर्जा क्षमता 400 गीगावाट कब तक है टारगेट? वर्ष 2030 तक। तो इन सब में जो है जो योजना है हरित ऊर्जा कॉरिडोर, इसमें मदद करेगी 450 गीगावाट को कंप्लीट करने में। अगला, किस पेमेंट बैंक को अनुसूचित बैंक का दर्जा प्राप्त हुआ है? तो एयरटेल पेमेंट्स बैंक को 4 जनवरी 2022 को। भारतीय रिजर्व बैंक ने फिनटेक के लिए कौन सा नया विभाग बनाया है? तो फिनटेक के लिए आरबीआई ने बना दिया फिनटेक विभाग। फिनटेक विभाग का प्रमुख किसे नियुक्त किया गया है? तो अजय कुमार चौधरी को। ग्लोबल रिस्क रिपोर्ट के किसके द्वारा जारी की जाती है? तो यह वर्ल्ड इकोनॉमिक फोरम, ठीक है, तो विश्व आर्थिक मंच के द्वारा ग्लोबल रिस्क रिपोर्ट जारी की जाती है। और वर्ष 2022 रिपोर्ट के अनुसार इस श्रृंखला का कौन सा संस्करण रहा है? ये सत्रहवां संस्करण रहा है। और वर्ष 2021 हेतु ऑन टाइम प्रदर्शन के संदर्भ में शीर्ष बड़े हवाई अड्डों की वैश्विक सूची में शामिल होने वाला भारत का एकमात्र हवाई अड्डा कौन सा बन गया है? वो है चेन्नई हवाई अड्डा। चेन्नई हवाई अड्डा इस सूची में किस स्थान पर है? इस सूची में ऑल ओवर देखेंगे तो आठवें स्थान पर है। यह सूची किसके द्वारा जारी की गई है? तो यह सीरियम के द्वारा जारी की गई है। तो याद रखिएगा, ऑन टाइम प्रदर्शन के संदर्भ में शीर्ष बड़े हवाई अड्डों की सूची में शामिल होने वाला भारत का एकमात्र हवाई अड्डा है चेन्नई हवाई अड्डा। ओवरऑल रैंकिंग देखेंगे तो आठवीं रैंक है और यह सूची जो जारी की गई है वह सीरियम के द्वारा। भारत में क्रिप्टो करेंसी पर नज़र रखने के लिए किस देश का पहला क्रिप्टो करेंसी इंडेक्स लॉन्च किया गया है? ठीक है, तो भारत का ही बात की जा रही है यहाँ पर। तो क्रिप्टो करेंसी पर नज़र रखने के लिए भारत के द्वारा पहला क्रिप्टो करेंसी इंडेक्स जारी किया गया है। तो इसका जो नाम है दोस्त वो है क्रिप्टो वायर। ठीक है, तो आई सी वन फाइव किसने लॉन्च किया है? तो यह है क्रिप्टो वायर के द्वारा। तो याद रखिएगा, यदि पूछा जाता है कि इंडेक्स आई सी वन फाइव क्या है तो क्रिप्टो वायर के द्वारा जो है ये लॉन्च किया गया है, यानी क्रिप्टो वायर नाम है इसका। चलो आगे बढ़ते हैं। अगला तथ्य आपका है तीन ट्रिलियन। तो three trillion dollar market value वाले विश्व की पहली कंपनी तीन जनवरी 2022 को कौन बन गई है? इसका नाम है एप्पल। किस पेमेंट बैंक को अंतर्राष्ट्रीय धन प्रेषण व्यवसाय के लिए आरबीआई की मंजूरी मिली है? तो फिनो पेमेंट्स बैंक को। अमेरिका ने किन देशों को अगोवा व्यापार वरीयता कार्यक्रम ट्रेड प्रेफरेंस प्रोग्राम से बाहर कर दिया है एक जनवरी 2022 को? तो अमेरिका ने किन देशों को बाहर किया है? तो यह है इथोपिया, माली और गिनी को। तो याद रखिएगा, प्रश्न बनाकर पीसीएस में पूछ सकता है कि हाल ही में अमेरिका के द्वारा किन देशों को अगोवा व्यापार वरीयता क्रम से बाहर किया गया है, इनमें से कौन सा देश शामिल नहीं है? तो तीन तीनों के अलावा एक और डाल देंगे, वही शामिल नहीं होगा। किस मंत्रालय ने कोयला दर्पण पोर्टल लॉन्च किया है? तो कोयला दर्पण पोर्टल को कोयला मंत्रालय के द्वारा लॉन्च किया गया है। इस दर्पण यानी कोयला दर्पण पोर्टल का जो उद्देश्य है वो है कोयला क्षेत्र से संबंधित प्रमुख प्रदर्शन संकेतकों को आम लोगों के साथ साझा करना।
अंतर्राष्ट्रीय ऊर्जा एजेंसी की एक रिपोर्ट के अनुसार भारत वर्ष 2026 तक विश्व के तीसरे सबसे बड़े एथेनॉल उपभोक्ता के रूप में किस देश को पीछे छोड़ देगा? इन चाइनीजों को, ठीक है, चाइना को। ऑप्शन यहाँ पर चाइना। वर्तमान में विश्व को, विश्व के दो सबसे बड़े जो इथेनॉल उपभोक्ता हैं वो है अमेरिका और ब्राजील। इसके बाद चाइना है और 2026 तक टारगेट है कि चाइना को पछाड़ देंगे हम लोग। चलो, केंद्रीय वित्त एवं कारपोरेट कार्य मंत्री निर्मला सीतारमण द्वारा संसद में आर्थिक समीक्षा पेश की गई, तो यह इकतीस जनवरी 2022 को। आर्थिक समीक्षा 2021-22 का जो मूल विषय है वह है त्वरित दृष्टिकोण, इंपॉर्टेंट फैक्ट। आर्थिक समीक्षा की प्रस्तावना बताती है कि समग्र दृष्टिकोण आधारित है तो फीडबैक, वास्तविक निष्कर्षों की तत्काल निगरानी, व्यवहारिक प्रतिक्रियाओं तथा सुरक्षा संबंधी उपायों आदि पर। आर्थिक समीक्षा 2021-22 के अनुसार वर्ष 2020-21 में भारतीय अर्थव्यवस्था की वृद्धि दर 7.3% की गिरावट दर्ज करने के बाद वर्ष 2021-22 के प्रथम अग्रिम अनुमान एवं वर्ष 2022-23 में वृद्धि दर जो अनुमानित है वह 9.2% की। कोविड महामारी से सबसे कम प्रभावित जो क्षेत्र रहा है वो है कृषि एवं संबद्ध क्षेत्र। वर्ष 2020-21 में कृषि एवं संबद्ध क्षेत्र की वृद्धि दर 3.7% रही है, जबकि वर्ष 2021-22 की फर्स्ट अग्रिम के अनुसार देखेंगे तो यह रिपोर्ट जो है बता रही है, जो अनुमानित है वह 3.9% है। तो जो अनुमानित है याद रखिएगा 3.9% है। कोविड महामारी से सर्वाधिक प्रभावित जो क्षेत्र रहा है वह सर्विस सेक्टर रहा है, सेवा क्षेत्र। वर्ष 2020-21 में 8.4% संकुचन के बाद वित्तीय वर्ष 2021-22 में सेवा क्षेत्र की जो वृद्धि दर अनुमानित है वह 8.2% अनुमानित है। वर्ष 2020-21 में उद्योग क्षेत्र की वृद्धि दर माइनस सात प्रतिशत रही है, जबकि वर्ष 2021-22 के लिए यह 11.8% अनुमानित है। वर्ष 2022-23 में भारतीय अर्थव्यवस्था की वृद्धि दर जो अनुमानित है वह 8 से 8.5% अनुमानित है। तो आर्थिक समीक्षा 2022-23 के अनुसार भारत की जो वृद्धि दर अनुमानित है जीडीपी ग्रोथ रेट वह कितनी है? तो यह 8 से 8.5% अनुमानित है।
वैश्विक महामारी के कारण उत्पन्न हुए विभिन्न व्यवधानों के बावजूद विगत दो वर्षों में भारत का भुगतान संतुलन जो रहा है वह अधिशेष की स्थिति में रहा है। इकतीस दिसंबर 2021 तक भारत का विदेशी मुद्रा भंडार 634 बिलियन डॉलर था, जो देश के विदेशी ऋण से अधिक है। साथ ही यह कितना था तो तेरह दशमलव दो महीने के आयात की बराबर था। स्थिर कीमतों यानी कांस्टेंट प्राइस की बात की जा रही है तो कांस्टेंट प्राइस पर वर्ष 2020-21 तथा वर्ष 2021-22 में जो जीबीए है, ग्रास वैल्यू एडेड, इसकी जो वार्षिक वृद्धि दर है वह क्रमशः जो अनुमानित है माइनस छः दशमलव दो प्रतिशत है। कब की? तो बीस इक्कीस के लिए और इक्कीस बाईस के लिए आठ दशमलव छः प्रतिशत अनुमानित है। ठीक है, तो बेस ईयर आप जानते हो कांस्टेंट प्राइस जो बेस ईयर ग्यारह बारह ही है। आगे बढ़ते हैं। वर्ष 2020-21 में प्रचलित कीमतों पर जीबीए में कृषि एवं संबद्ध क्षेत्र, उद्योग तथा सेवा क्षेत्र का हिस्सा क्रमशः तो कृषि एवं संबद्ध क्षेत्र बीस दशमलव दो प्रतिशत, जबकि उद्योग का पच्चीस दशमलव नौ प्रतिशत और सेवा क्षेत्र का तिरपन दशमलव नौ प्रतिशत रहा है। जबकि वर्ष 2021-22 के लिए यह जो अनुमानित है, यानी कृषि का देखेंगे तो अट्ठारह दशमलव आठ प्रतिशत अनुमानित है, वहीं पर उद्योग क्षेत्र में अट्ठाईस दशमलव दो प्रतिशत और जो बचता है आपका सेवा क्षेत्र सर्विस सेक्टर में तीन तिरपन प्रतिशत अनुमान बताया जा रहा है। नवंबर 2021 के अंत तक विदेशी मुद्रा भंडार के संदर्भ में विश्व में भारत का कौन सा स्थान है? तो विदेशी मुद्रा भंडार के संदर्भ में विश्व में भारत का स्थान चौथा है। पहले स्थान पर चाइना है, दूसरे स्थान पर जापान है और तीसरे स्थान पर स्विट्जरलैंड है, चौथे पर अपना प्यारा भारत है। नवंबर 2021 के अंत तक विदेशी मुद्रा भंडार के संदर्भ में नंबर वन कौन? चाइना, दूसरे पर चाइना जापान है और तीसरे पर स्विट्जरलैंड और चौथे पर अपना प्यारा भारत है। सकल मासिक वस्तु एवं सेवा कर जो जीएसटी संग्रह जुलाई 2021 से लगातार है, इंपॉर्टेंट फैक्ट है, जीएसटी संग्रह जुलाई 2021 से जो लगातार बताया जा रहा है सकल मासिक, वह एक लाख करोड़ रुपए से अधिक ही है। इंपॉर्टेंट फैक्ट है, याद रखिएगा। 25 जनवरी 2022 को आईएमएफ द्वारा जारी विश्व आर्थिक आउटलुक विकास अनुमानों के अनुसार वर्ष 2021-22 एवं 22-23 में भारत की आर्थिक वृद्धि दर 9% अनुमानित है, जबकि 23-24 के लिए यह 7.1% अनुमानित है। किस बैंक ने ग्रीन फिक्स्ड डिपॉजिट शुरू किया है? ग्रीन फिक्स्ड डिपॉजिट शुरू करने वाला जो बैंक है वह इंडस इंड बैंक है। किसने आयुष्मान भारत डिजिटल मिशन के साथ एकीकृत भारत का पहला स्वास्थ्य लॉकर लॉन्च किया है दिसंबर 2021 में? तो है डाक प्राइम टेक। किस बैंक ने मोस्ट इनोवेटिव बेस्ट प्रैक्टिस 2021 के लिए C I I D X award जीता है? तो है H D F C bank. New Development Bank ने किस देश को नए सदस्य के रूप में स्वीकार किया है? तो यह मिस्र को। तो एनडीबी का जो नया सदस्य है बना है, याद रखिएगा, इजिप्ट है, मिस्र है। सितंबर 2021 में किन देशों को एनडीबी का सदस्य बनाया गया था? तो मिस्र के पहले जो बने थे बांग्लादेश रहा है, पड़ोसी अपना संयुक्त अरब अमीरात रहा है और उरुग्वे। और दिसंबर 2021 में जो बना है वह मिस्र को बनाया गया है। पानेक्स 2021 का आयोजन कहाँ पर किया गया है? तो पैन एक्सरसाइज कहाँ पर हुआ है? बाईस, बीस से 22 दिसंबर 2021 की मध्य, तो यह पुणे महाराष्ट्र में। इसका आयोजन किसके सहयोग से किया गया है? तो फिक्की के सहयोग से पैनेक्स 2021 का आयोजन पुणे महाराष्ट्र में किया गया है। राष्ट्रीय खाद्य तेल ऑयल पाम मिशन पर व्यापार शिखर सम्मेलन 2021 का आयोजन कहाँ पर हुआ है? तो यह अपने प्यारे भारत में, हैदराबाद में। केंद्र ने सोया मील को आवश्यक वस्तु घोषित किया है। तो केंद्र ने सोया को आवश्यक, सोया मील को आवश्यक वस्तु जो घोषित कर दिया वह 30 जून 2022 तक के लिए। यह आदेश 23 दिसंबर 2021 को जारी किया गया था कि 30 जून 2022 तक सोया मील को आवश्यक वस्तु घोषित किया गया है। अगला प्रश्न है कि सरकार ने किस अधिनियम की अनुसूची में संशोधन किया है? तो यानी जो 30 जून 2022 तक सोया मील को आवश्यक वस्तु जो घोषित किया गया तो वह संशोधन किया गया था जो आपका एसेंशियल गुड्स एक्ट है, जो आवश्यक वस्तु अधिनियम 1955 है, इसमें संशोधन किया गया। और इस अधिनियम में किस अनुसूची को जोड़ा गया? तो अनुसूची 9 को जोड़ा गया सोया मील के लिए।
एशियाई डेवलपमेंट बैंक ने भारत के वित्त वर्ष 2021-22 के लिए कितने प्रतिशत वृद्धि का अनुमान लगाया है? यह 9.7 प्रतिशत का। किसने डोर स्टेप बिल भुगतान सेवा शुरू की है? यह इंडिया पोस्ट पेमेंट बैंक ने और एनपीसीआई ने। तो डोर स्टेप बिल भुगतान सेवा शुरू करने वाला इंडिया पोस्ट पेमेंट बैंक है plus national payment corporation of India है एनपीसीआई। एनपीसीआई का फुल फॉर्म यहाँ पर है national payment corporation of India. कौन सा बैंक केंद्रीय इलेक्ट्रॉनिक्स और सूचना प्रौद्योगिकी मंत्रालय द्वारा दो डिजी धन पुरस्कारों से सम्मानित किया गया है? ये है कर्नाटका बैंक। सीमा पार सौदों के लिए कानूनी इकाई पहचानकर्ता को किसने अनिवार्य कर दिया है? यह भारतीय रिजर्व बैंक ने। कानून इकाई पहचानकर्ता क्या है? तो यह 20 अंक की एक संख्या होती और कानूनी इकाई पहचानकर्ता हेतु जो पात्रता है वह 50 करोड़ रुपए या उससे अधिक पूंजी के सीमा पार सौदों के लिए है। आत्मनिर्भर हस्त शिल्पकार योजना किस मंत्रालय के अंतर्गत प्रारंभ की गई है? यह पूर्वोत्तर क्षेत्र विकास मंत्रालय के जो है की गई है। आगे बढ़ते हैं, किसकी सहायता के लिए ये योजना है आत्मनिर्भर हस्त शिल्पकार योजना? तो यह पूर्वोत्तर रीजन के विकास के लिए है, उनके जो क्षेत्र के कारीगर हैं उनके लिए है ये। और आत्मनिर्भर भारत रोजगार योजना के अंतर्गत लाभार्थियों की सर्वाधिक संख्या वाले जो शीर्ष तीन राज्य रहे हैं महाराष्ट्र, गुजरात और कर्नाटका। भारत में कुल पंजीकृत ईवी दैट इज इलेक्ट्रिक वाहन में शीर्ष स्थान पर कौन सा राज्य है? तो है अपना प्यारा उत्तर प्रदेश। उत्तर प्रदेश के बाद पंजीकृत ईवी में शीर्ष जो राज्य है उत्तर प्रदेश के बाद नंबर आता है दिल्ली, कर्नाटका, बिहार, फिर महाराष्ट्र का। किस देश ने टीथर को यानी जो टीथर क्रिप्टो करेंसी है इसके उपयोग को मंजूरी दे दी है? तो म्यांमार है। तो ये अपने पड़ोसी हैं टीथर क्रिप्टो करेंसी को, ठीक है। तो बिटकॉइन के बाद टीफर और टीथर, ठीक है, तो टीथर को देने वाले हैं। जैसे इक्वाडोर ने बिटकॉइन तो दिया, ये कह लें क्रिप्टो करेंसी को मंजूरी दी है, किसके लिए? यूज़ के लिए, ठीक है। चलो इंडिया में तो तीस परसेंट टैक्स भी लगा दिए हैं। गुजरात के आणंद में पशुपालन स्टार्टअप ग्रैंड चैलेंज का कौन सा संस्करण लॉन्च किया गया है? यह दूसरा संस्करण लॉन्च किया गया है। किस विभाग ने लॉन्च किया है? तो पशुपालन और डेयरी विभाग ने स्टार्टअप इंडिया की सहयोग से। प्रथम संस्करण 2019 में प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी के द्वारा लॉन्च किया गया था।
तो दोस्तों इसी के साथ ghatna chakra arthiki 2022-23 का पहला जो टॉपिक रहा है महत्वपूर्ण आर्थिक घटनाक्रम, वह कंप्लीट हो जाता है। अगला जो टॉपिक होगा वह प्रमुख योजनाओं से संबंधित होगा।